हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamlesh Vishwakarma के यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स यहाँ पर फाइनली जो आप लोगों का
चौदह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस।
जितने भी आईटीआई फ़र्स्ट ईयर का प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम हुआ है, उनका यहाँ पर फाइनली जो आंसर सीट है वो यहाँ पर मैं आज आपको बताने वाला हूँ, जो कि फाइनली यहाँ पर मैं आप लोगों का आंसर सीट लेके आया हूँ। तो यहाँ पर जितने भी आईटीआई के छात्र एग्ज़ाम दिए हैं दो मार्च प्रैक्टिकल का, तो उनको यहाँ पर वीडियो कंप्लीट देखना है और जिनका तीन मार्च को होने वाला है तो वो लोग भी यहाँ पर समझ लें, हो सकता है कि आप लोगों का यही एग्ज़ाम पेपर आपके एग्ज़ाम में आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखते हैं तो आपको यहाँ पर मालूम भी हो जाएगी कि आपको किस प्रकार क्वेश्चन पूछता है और किस प्रकार आप लोगों का दो मार्च का एग्ज़ाम आया है। तो यहाँ पर जितने भी आईटीआई फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, एग्ज़ाम दिए हैं या देने वाले हैं, तो सभी लोगों को वीडियो कंप्लीट पूरा एंड तक वॉच करना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक करिए और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, आप लोगों को उसे दबा लेना है और घंटी वाले आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना है और आप तक आईटीआई जुड़ी सभी जानकारी पर सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो आइए टाइम ना वेस्ट करके वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स, यह आप लोगों का 2 मार्च 2021 का आप लोगों का यहाँ पर जो आपका ट्रेड प्रैक्टिकल का आप लोगों का एग्जाम होता है वो यहाँ पर दिया गया है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं electrician का दिया गया है। आगे आपको कई ट्रेड का चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल आप लोगों का ट्रेड वाइज भी आप लोगों को बताऊंगा। तो आपको आपको कौन सा ट्रेड का चाहिए तो आप लोग फटाफट कमेंट करिए। और यहाँ पर देखिए आपका दिया गया है electrician प्रैक्टिकल, जो कि first year annual examination two year trade के लिए यहाँ पर आप लोगों का एग्जाम यहाँ पर दिया गया है, जो कि यहाँ पर देख पा रहे मार्क्स आपका दिया गया है ढाई सौ, यानी दो सौ पचास आपका मार्क्स है और आपका टाइम आपको मिला है आठ घंटे का, जो कि आपका नोट में अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, आपको सभी क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर लिखना है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं जो पहला क्वेश्चन है आपका वो पचास मार्क्स का है, ठीक है ना, ये पचास नंबर का है। तो पहला आपका जो है यहाँ पर दिया गया है, यानी फ्रेंड्स आपका पहले में जो आपका आया है वो आपका इसका आंसर देखिए यहाँ पर आप लोगों का दिया गया है, जो कि यहाँ पर देखिए आपका दिया गया है आंसर क्वेश्चन नंबर पहले का, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं आप लोगों का यहाँ पर पहले का दिया गया है सिंगल फेज एनर्जी मीटर के कनेक्शन करके प्रतिशत त्रुटि ज्ञात करना तथा उसकी योग्यता का सत्यापन करना, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोग थोड़ा स्क्रीन को पोर्ट्रेट कर लीजिएगा, जो कि यहाँ पर आपको देखने में आसानी रहेगा, ठीक है। तो आप लोगों का यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद आप लोगों का कौन-कौन से आवश्यक सामग्री और उपकरण आपका प्रयोग में लिया जाता है वो भी यहाँ पर आपका दिया गया है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं।
इसके बाद यहाँ पर आप लोगों का आ जाता है वर्किंग मेथड, ठीक है। आप लोग सबसे पहले उद्देश्य लिखिएगा, इसके बाद आवश्यक उपकरण एवं सामग्री, इसके बाद आप लोगों का परिचय जो होता है वो भी लिखिएगा। इसके बाद आपका आ जाता है कार्य विधि, यानी आपको किस प्रकार यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन है practical जो है वो आपको किस प्रकार करना है और विधि भी आपको यहाँ पर लिखना होता है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का विधि दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखिए आपका जो फिगर है वो ये कुछ इस प्रकार का आप लोगों का फिगर दिख रहा है। तो आप लोग अपने exam में ऐसे ही बनाए होंगे तो आप लोग को यहाँ पर जो आपका पचास मार्क्स है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। जो कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं आप लोगों का दिया गया है, जो कि यहाँ पर आपका फिगर दिया गया है और यहाँ पर आप लोगों का तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का उद्देश्य, परिचय, आवश्यक सामग्री एवं उपकरण और कार्य विधि आप लोगों का क्वेश्चन नंबर एक का कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पर आप लोगों का फिगर जो है वो भी आपका ड्रा इसी प्रकार करना था। और आपका सावधानी इसके बाद, यानी आपको practical करने के दौरान कौन-कौन से सावधानी को अपनानी है वो भी यहाँ पर देखिए आप लोगों का दिया गया है। सावधानी में आपका सभी जोड़ कसे तथा साफ होने चाहिए, वोल्ट मीटर पैरेलल और एमीटर सीरीज में जोड़कर करना चाहिए practical, और एनर्जी मीटर को ऊर्ध्वाधर लटकाया जाना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों का सावधानियाँ था। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, ठीक है, तो आपका जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, आइए देखते हैं पहले हम लोग exam paper, जो कि आपका क्वेश्चन सेकेंड क्या दिया है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का ट्विन ट्यूबलाइट का आप लोगों को कनेक्शन करना जो कि पैरेलल में, और ये आपका जो क्वेश्चन नंबर है ये आपका सौ मार्क्स का है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का जो क्वेश्चन है ट्यूबलाइट वाला, तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को ऐसे ही लिखना है। पहला आपका दिया गया उद्देश्य जो कि ऑब्जेक्ट होता है, तो यहाँ पर दो ट्यूबों को समांतर क्रम में लगाना, ठीक है। यही आप लोगों का था कि दो ट्यूबलाइट को समांतर क्रम में जोड़ना है। इसके बाद परिचय आपका दिया गया इंट्रोडक्शन, यदि दो बीस बीस वाट के ट्यूब्स हों तो उन्हें समांतर क्रम में लगाकर 10 वाट के चोक से जलाया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद आवश्यक सामग्री और उपकरण आपका है पेचकस, कम्बिनेशन प्लायर, संयोजक, पेचकस, चाकू, फ्लोरोसेंट ट्यूब 40 वाट का, और चोक है आपका, वाट स्टार्टर है, और आपका कैपेसिटर है, ट्यूबलाइट है, ठीक है, और आपका ट्यूब होल्डर है, पीवीसी केबल्स है, ठीक है। यही सब आप लोगों का दिया गया है आवश्यक सामग्री और उपकरण में। तो आप लोग इसी प्रकार लिखना था आप लोगों को, अगर इस प्रकार लिखें तो आपको सौ मार्क्स भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपका सुरक्षा एवं सावधानी यहाँ पर दिया गया है, जो कि आपको practical करने के दौरान कौन-कौन सी सावधानियाँ आपको अपनानी है, जो कि यहाँ पर आपका दिया गया है। ट्यूब पट्टी पर दोनों ओर ट्यूब होल्डर ठीक प्रकार से कसे हों, सप्लाई देने से पहले संयोजक पुनः चेक कर लें, सभी संयोजन पर्याप्त कसे ताकि अपनी पूर्ण कार्य क्षमता से कार्य कर सकें। और इसके बाद आप लोग को किस प्रकार ट्यूबलाइट को जला रहे हैं, किस प्रकार कनेक्शन कर रहे हैं, वो आपको कार्यविधि यहाँ पर आपको लिखना है वर्किंग मेथड, जो कि चोक ट्यूब को स्टार्टर की परीक्षण लैंप की से जाँच करते हैं, दोनों चोक के एक सिरे को मिलाकर फेस में लगाते हैं, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को लिखना था, जो कि और आपका दिया गया पहली चोक के दूसरे सिरे को ट्यूब से एक सिरे पर लगाते हैं, दूसरी चोक के दूसरे सिरे से ट्यूब पर एक सिरे पर लगाते हैं। सप्लाई का न्यूट्रल तार दोनों ट्यूबों के दूसरी ओर से एक सिरे, एक एक सिरे पर लगाते हैं। दोनों ट्यूबों में दोनों ओर से शेष सिरों पर स्टार्टर लगाते हैं। सप्लाई के समांतर four mu power factor meter का कैपेसिटर यहाँ पर लगाते हैं। सप्लाई संयोजित करने पर दोनों ट्यूबें जल जाती हैं, जो कि अब इसके बाद आपको practical लिखने के दौरान आपको यहाँ पर फिगर भी आपको बनाना पड़ता है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। आप लोगों का दोनों ट्यूबलाइट कनेक्शन आपको इसी पर करना था, तो आप लोग ऐसे ही अपना किए हैं तो आपको exam में यहाँ पर फुल मार्क्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन आता है, जो कि नंबर तीन का आपका क्वेश्चन तीन ही आप लोगों का आया था, जो कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं। रेजिस्टेंस वेरिएबल का आप लोगों को यहाँ पर करना था कनेक्शन, तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का किया गया है कनेक्शन, जो कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं आप लोगों का दिया गया है, जो कि उद्देश्य आप लोग का है रेजिस्टेंस वेरिएबल वाला, ठीक है। तो यहाँ परिचय आप लोगों का दिया गया है और इसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए आवश्यक सामग्री और उपकरण भी आप लोगों को दिया है, जैसे आपका कम्बिनेशन प्लायर हो गया, चाकू हो गया, पेचकस हो गया, एम सी टाइप वोल्ट मीटर हो गया आपका, और यहाँ पर आपका एम्पियर मीटर है, ठीक है। इसी प्रकार आपको लिखना था। इसके बाद <laughs> यहाँ पर आप लोग देखिए सुरक्षा सावधानी और निर्देश दिया गया है, यानी आपको practical करने के दौरान सभी प्रैक्टिकल्स में आपको सुरक्षा एवं सावधानियाँ आपको जरूर लिखना है। ये आपका वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप लोग जब practical करते हैं तब आपको क्या-क्या सावधानियाँ आपको अपनानी है, क्या-क्या सुरक्षा आपको करना है, ये सब आपको लिखना पड़ता है। इसके बाद यहाँ पर आपका कार्यविधि आ गया, जो कि यहाँ पर देख पा रहे हैं आपका कार्यविधि कुछ इस प्रकार का पॉइंट दे के आपको लिखना पड़ता है, यानी आप लोग practical कैसे करते हैं सेम उसी प्रकार आपको अपना कार्यविधि को लिखना होता है। और यहाँ पर देखिए आप लोगों का लिखने के बाद आपका जो practical बनेगा वेरिएबल रेजिस्टेंस का, वो आपका कुछ इस प्रकार का आपका फिगर बन जाएगा। इसके बाद आप लोग practical practical कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपका कुछ यहाँ पर मानक भी आपको लिखना है, तो ये आपको लिखना था। इसका परिणाम आपका आता है रिजल्ट। इस प्रयोग से ज्ञात हुआ कि जैसे सर्किट की धारा कम होती है वैसे वैसे ही सर्किट का प्रतिरोध बढ़ता है, इस प्रकार धारा प्रवाहित होती है। तो फ्रेंड्स यही आप लोगों का थ्री क्वेश्चंस आप लोगों का आया था। आगे आपको कोई भी ट्रेड्स का practical चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स कमेंट करिए, मैं आप लोगों को खोज के आप लोगों को बताऊंगा कि आपका practical किस प्रकार लिया गया है और कौन कौन से क्वेश्चन आए थे और किस प्रकार आपको करना था। तो आप लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा सब्सक्राइब वाला, आप लोग को उसे दबा लेना है और घंटी वाले आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना है। धन्यवाद।